हलो दोस्तों, स्वागा थे आप सभी को एक बार फिर आपके अपने येटूब चैनल एकजाम इलेक्शन में आज हम लोग इस वीडियो में रेलवे भरती एंटी पिसी दूहजार चोवीस इंटर लेवल की जो वेकेंसी आई है उसी के बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि जो इंटर लेवल एंटी पिसी की वेकेंसी है उसका फंभरना स्टार्ट हो चुका है तो बहुत सारे बच्चे के मन में कन्फ्यूजन अवसही रहता है कि उनके लिए सबसे सिफेस्ट जोन कौन सा होगा किस जोन का चैन करें तो जोन को चैन करने में आपको अगर कन्फ्यूजन है तो इस वीडियो को आप पुरा देख लिए आपका सारा कन्फ्यूजन किलियर हो जाएगा क्योंकि हम इस वीडियो में पिछले बर्ष जो 2019 की एक्जाम हुई थी उसके कटफ केटोगरी बाइज सभी केटोगरी का कटफ का एनलेसिस भेकेंसी के साथ करेंगे कि 2019 में कितनी भेकेंसी थी, कटफ कितनी गई थी और इस बार की भेकेंसी उस जोन की कितनी है तो काफी ही इंपोटेंट रहने वाला है उन छात्रों के लिए जो छात्र इंटर लेवल एन्टी पीसी का फ़र्म भरने वाले हैं तो अब असे ही इस वीडियो को अंत तक देखें जिससे कि आपका सारा कनफ्यूजन दोर हो जाए वीडियो सुरू करने से पहले आप लोगों के लिए एक इंपोटेंट अपडेट है कि इस चैनल पे आप लोगों के लिए एन्टी पीसी 2019 में जितने भी पेपर हुए हैं सभी पेपर का स्वल्यूशन आप लोगों को मैथ पलस रिजिनिंग दोनों ही सेक्षन का स्वल्यूशन आप लोगों को इस चैनल पे मिल जाएगा तो अब असी चैनल को सब्सक्राइब कर लें चलिए बिना किसी देली क्यों हम लोग चलते हैं अपने में टॉपिक पे अब देखिए हम लोग ने क्या किया है कि इसमें सभी जोन की कटफ 2019 स्वी टी वन लेवल टू की हम बात करते हैं लेवल टू का हम लोगों ने कटफ लिया है तो यूर की 2019 में कितनी कटफ गई थी ओबिसी कितनी गई थी सभी जोन का दिया है और वेकेंसी 2019 में कितनी थी और दूहर 24 में यहां पर कितनी वेकेंसी आ हैं तो दोनों को साथ हे साथ हम कंप्रेजन करेंगी कौन सा जोन आपके लिए सही रहेगा सबसे डेंजर जोन कौन सी है तो उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे देखे सबसे पहले बात करते हैं परियागराज की सबसे जो हाइस कटफ किस जोन की गई थी तो वह जोन थी परियागराज देखे सबसे ज़़ा कटफ 75 नंबर यू-熬 केटोग्री का परियागराज राज में गया था OBC का 71 था EWS का 65 था SC क게 65 था और Sτι का 53 था । वेकेंसी 952 था इस बार वेकेंसी कितना है 389 वेकंसियाँ इस बार भी वेकंसि अधर जोन की कंप्रिजर में ठीक ठाक परियागराज की वेकंसियाँ है पिछले भर भी ठीक ठाक थी इस बार भी ठीक ठाक है cut-up सबसे highest पढ़्याग राज का गया था उसके वाल बाद करते हैं हम लोग एजमेर की वेकंसी पिछले बार कितना था 410 था इस बार cut-up उस बार कितना गया था 73 गया था मत सकंड हाइस्ट 70 गया था OBC का EWS का गया था 64 SC का 63 और ST का 60 गया था, वेकंसी पिछले बार 410 था, इस बार कितना है तो मात्र 71 वेकंसी आ है, तो देख सकते हैं वेकंसी काफी ही कम है, कटफ भी यहां पर बहुत ज़्यदा चला जाता है अजमेर की, बात करते हैं हम पटना की, तो पटना की वेकंसी पिछले बार 168 था, का 54 गया था, और ST का भी 57 गया था, एक ची देख लिए यहां पर में भी गलतियां कुछ हो सकती है, था बहुत अगर गलतियां हो गई हो, कटफ एकार्ड मार्क्स के तो आप लोग उनको इग्नोर करें, देखें इस बार जो वेकंसी आ थी, सिर्फ मात्र 16 वेकंसी थी, इस कम है तो रिस्क नॉले हैं, आप लोग पतना जोन को सेलेट करके, बात करते हैं हम लोग रांची की, तो रांची की पिछले बार वेकंसी के थी, 408 वेकंसी थी, कटफ एक अतर, यू आर की, ओबी सी की 69, इडवलू एस का 54, SC की बात करते हैं तो 59, और ST की बात करते हैं तो 53 3 कटफ गया था, चंडीगर की बात करते हैं, लेकिन इस बार वेकंसी मातर 76 है, चंडीगर की भी बात करते हैं, 247 वेकंसी इस बार है, पिछले बार 862 वेकंसी थी, कटफ भी काफी हाई चला गया था, भुपाल की बात करते हैं, तो देखें, 303 वेकंसी पिछले बार थी, इसर वेकेंसी काफी कम है मात 58 वेकेंसी या है कट अब भी काफी हाई चला गया था मतलब यतने भी 70 से उपर वाले जोन है उसको आप डंजर जोन मान सकते हैं 70 से नीचे वाले को मेडियम रेंज का मान सकते हैं 60 से नीचे मतलब 69 से लेकर के 68 तक जो भी जोन आरा सभी को मेडियम मान सकते हैं 68 से नीचे वाले मतलब 65, 64, 63 इस सब को आप ठीक ठाक जोन मान सकते हैं आप वहां से फ़र्म को भर सकते हैं प्रिगर की बात करते हैं तो भोपाल का देखिये कटफ हाई रहा था मालदा की बात करते हैं तो मालदा में कितना धगांची थी पिछले साल 302 कटफ ठीक ठाक हाई गया था 69 था यू आर का ओबी सी का 67 था EWS का 63 था SC का 60 था और ST का 46 था कोलकाता की बात करते हैं तो 1158 वेकेंसिया थी सबसे हाईस्ट वेकेंसिया कोलकाता का था पिछले बार लेकिन वेकेंसिया आपका सकते हैं कि मेडियम में गया था 68 और जर्फ के टोगरी का 65 OBC का 56 EWS का 59 SC का और ST का 51 इस बार की वेकेंसिया की बात करते हैं तो 452 सेकेंड हाइस्ट वेकेंसिया कोलकाता का है तो इसमें आप कोलकाता एक आपके लिए अच्छा अप्शन हो सकता है कोलकाता में आप लोग चाहें तो फॉर्म फिलप कर सकते ह हैं उसके यहादे बात करते हैं वेकेंसिया को बहुत ही काम मात्र 60 भेकेंसिया है इसके बार बात करते हैं भूब्नगयश्वर्की तो ब्र भूब्न एस्षौर की कटắc किटना एस बार 56 है पिछले साल 1 56 था cut up ठिक ठाक गया था शेकंडरःड आक्हेइज था इस बार वेकेंशी कितने हैं 89 है मतलब पिछले साल की कंप्रीजर में बहूत ही कम भेकेंसी याँ है लेकिन cut up ठिक ठाक मतलब कम ही रहा था 65 लेकिन इस बार वेकेंसी ही नहीं है बहुत कम है तो cut up officially क्या है कि higher जाएगा ही जाएगा उसके बाद करते हैं हम बिरासपुर की 183 vacancy थी 152 इस बार भी vacancy है मतलब लगवर लगवर थ्राबोत का अंतर है cut up का सकते हैं आप low गया था cut up मत 64 गया था किसका अन्रेजर्फ के टाउगरी का 61 गया था OBC का EWS का मातर 49 रहा था SC का 52 रहा था और ST का 48 रहा था मतलब लासपुर में पिछले बार क्या था कि other zone की completion में बहुत ही कम vacancy थी कम vacancy रहता है तो बच्ची क्या करते हैं वहाँ पर हम भरते ही नहीं जिसकान से cut up कम चला जाता है इस बार ही वेकेंसी ठीक ठाक है इस बार अधर जोन की completion में करते हैं तो एक सबावन ठीक ठाक एक्वाल वेकेंसियां है बिलासपुर जोन में important जोन है हुआ 1071 वेकेंसी थी पिछले बार वहाँ कौन सा जोन है तो मुंबई है इस बार वेकेंसी 699 सबसे हाइस्ट वेकेंसी यहां 699 मुंबई जोन की है cut up की बात करते हैं तो मात 63 गया था पिछले साल 60 गया था OBC का EWS का मात 47 रहा था SC का 50 सिख गया था और ST का 48 रहा था मतलब आप एक बहुत ही अच्छा जोन है मुंबई कटफ कम रहता है और इस सर्वेकेंसी भी अच्छी खासी है तो सेकेंड च्वाइस आपका मुंबई जोन हो सकता है उसकर बात करते हैं अहमधाबाद में भी वेकेंसी कितनी थी 432 वेकेंसियां थी इस बार वेकेंसिय केतनी है 210 ओल्मोस्ट आधा से भी कम लेकिन कटप देखते हैं तो 62 UR की OBC की 58 EWS की 45 SC की 55 ST का 49 रहा है अहमदाबाद देखिए अब यतने भी नीजी जाएंगे सभी की कटप क्या हुआ कम होता जाएगा ठीक है तो आहमदाबाद में इस बार वेकेंसि मेडियम रेंजी की है कटप कम जाता है पिछले साल भी वेकेंसि मेडियम रेंजी की थी तो आप यहां से भं फर्म फिल अप कर सकते हैं यानि आपका तिसरा ओप्सन कहेंगे तो आपको आहमदाबाद हो सकता है आहमदाबाद भी फर्म फिल अप कर सकते हैं उसका देखे सबसे लोइस्ट भेकेंसि सबसे लोइस्ट कटफ गया था वह कौन सो था गुहाटी था गुहाटी की भेकेंसि 328 था सबसे कम कटफ सिर्फ मात्र 55 यूर के टोगरी का गया था गुहाटी का उसके बाद OBC का मत्र से तालिस रहा था EWS की 40 SC की 46 और ST की मात्र 45 कटफ गया था सबसे लोइस्ट जो की कटफ गया था हुआ गुहाटी का वेकेंसि कितना था 308 इस वाल वेकेंसि कितना कम कटफ जाने वाला जोन है उसके देखें सिल्ली गूरी का भी सकेंड लोइस्ट कटफ रहा था वेकेंसि 74 था इस सब वेकेंसि 142 है चन्नाई की बात करते हैं तो 927 है थर्ड लोइस्ट कटफ यहाँ पर गया था लेकिन इस पर वेकेंसि मात्र 194 है पिछले साल करते हैं तो बहुत ही कम वेकेंसि थी वेकेंसि है एक सचन्नाई देखिए मुझा फरपुर का है कटफ बहुत ही कम रहा है लेकिन इस पर वेकेंसि का है अर्थ सठ है तो आप देख लीजिए आप सभी का स्क्रीन सॉट ले लेजिए आप इसको अच्छे से आप खुद से अलेसिस करके देखिए आपके लिए कौन सा जोन सुटेवल रहेगा सबसे पहले तब देख लिए आप अपने आसपास के जोन को भरने कोसिस कीजिए तो आपके लिए फ्यूचर के लिए काफी अच्छा रहेगा तो चलिए उम्यद करते हैं कि आपको यह व्यूचर काफी ही पसंद आया होगा क्योंकि हम लोगों ने इस वीडियो ने बता दिया है कि कहा पर कितनी कट अफ गई थी 2019 में इस वर वेकंसी कितना था और इस वर वेकंसी याँ कितनी सी तो उमिद करते हैं कि आपको यह वीडियो काफी helpful रहा होगा अगर अच्छा लगाए तो वीडियो को अवसी लाइक कर दें और दोस्तों के साथ अवसी शेयर करता कि उनको भी तरह बहुत इस वीडियो के माधम से help हो जाए चलिए वीडियो को यह कंप्लिट करते हैं वीडियो देखने के लिए आपको बहुत धन्यवाद